प्रभी शुमस्री के सामर्थी नाम में सब्जन तारीफ करोपर मिश्वर्ट अगर बड़ा पेड़ गिराना हो और अगर आप उसे ध्यान से देखें जब कुलहारी वाला उसे मारता तो एक ही जगा मारता तो गिरता है हाँ या ना अगर आप उसे अलग अलग जगा मारें पूरे जोर से कभी मीचे कभी उपर कभी उपर कभी इदर कभी उदर क्या वो गिरेगा बोलो क्या वो गिरेगा क्या नहीं गिरेगा क्योंकि पेड़ गिराने के लिए आपको फोकस की जूरता जो एनर्जी आपके पास है आपको सही अब आप ओस पैड को हना हाट हॉं हालैलुया उसई तरह से प्रार्थना है można प्रएर है अगर आप चाहते हं यह हो जो यह बढ़ा काम आप कि सिंदगी में करें यह वो काम आपकी सिंदगी में करें मैंने आप बहुत करना सिखाया है और है आप जाते जब दैनियल प्राथना कर रहा था अगर आप वाइबल ध्यान से पढ़ते हैं आप पुराने नियम में जितने लोग पढ़ते हैं mostly तब परमेश्व की आत्मा या उसके दूतों ने काम किया है जब प्रात्ना परमेश्व के वचन के बीच में से की गई हालिलुया आप अगर दैनियल को प्रात्ना करते सुनें तो दैनियल इस्ता से प्रात्ना करता है हे मेरे परमेश्वर तो वो परमेश्वर है जिसने इसराईयो को मिस्र देश से निकाला था तु वो परमेश्वरे जिसने समुद्र को दोभाग कर दिया था, फिर अपने लोगों के नान देश में पहुंच जाया, तु वो परमेश्वरे जिसने आर्समान से मनना बरसाया था और बाइगों में लिखा है, उसी टाइम दूद भेज दिया गया स्वरक से, दैनियल के उत चालो किते हो तु यहीं, दैनियल लिखा पाइबल के बीट से प्रातना करा था, हे परमेश्वर, तु वही है जिसने मिस्रियों से हमको निकाला था, तु ने भारी प्रब्लम से हमें आज़ाद किया था, तु वही परमेश्वर है जिसने आजमान से खाना बरसाया था, आज हम मन फिराते हैं, आज हम तेरी और मुड़ते हैं, लिखा उसी समय दूद्र फेज दिया गया, अगर आप पत्रस की प्राद्रा को सुनें, जब उसे मार पड़ी, तो आगे बोलते हैं, भे परमेश्वर, तु भे परमेश्वर जिसने कहा था, अंतिके दिनों में मैं आपन से होंगे, लोग दो कितना इस वतन को जानते हैं, और लिखा जैसे ही उस वचन में से प्राद्रा खतम होई, लिखा परमेश्वर का आत्म उजगा पे उत्रा और सब लोग परमित्र आत्म से भर गये, और वो स्थान जो प्राद्रा वाँ पर कर रहे थे वो हील गया, खा या ना किया वो इस तरह से प्रात्ना करें थे है परमेश्वर मर गए ओ देखो उने की करता ओ परमेश्वर जी कुट्टे गए थाठी बड़ी पैंटी लाई उन्हे उन्हें ने ओ नो मार देओ और दुश्मा नो फाड़ो परमेश्वर जी नो नो वचन से जो आप रात् होता है आपकी ब्रेयर एमोशनल नहीं आपके footer श्क्रिश्ट अलैयर आपकी फालड़त्रा भाइबल के वचलों के भीश्वर की व्यागनी करते हैं चैय मैं आपकी ज़रूरत के हिसाब एक आपकर मकामं करता वो मिश्वास के भीश्वास दोब्छा प्रात्ना करते है हाँ या ना है सब मेरे यो ध्यांगों अपने प्रोसी को बोलो परमेश्वर तरी जरूरत के हिसाब से नहीं पर तेरे विश्वास के हिसाब से काम करता है आमेन मैं अधिकारों मनुश्य हूं मेरे नीचे के काम करते हैं जब मैं उनको बोलता हूं जाओ तो वो जाते हैं आओ तो आते हैं यानि मैं अधिकार समझता हूं मैं भी ढांता हूं मैं अधिकारी हूं आप भी अधिकार रखते वरस मुझ से बोल दो प्रभू परमेश्वने का जात्रब सिवक चंगा हो चुक है परमेश्वर ने उसकी जुरूरत के हिसाब से काम किया या उसके विश्वास के हिसाब से काम किया शेमोन कोडी के घर में परमेश्वर जाते हैं और वापिस आते हैं शेमोन कोडी कोडी का कोडी कुछ प्रभ येश्व मसी के सामने वो कोडी का क्या रह जाते हैं कोड़ी रहे तो उसके घर में आके एक पापन औरत शिफा पाजाती है पर शमोन कोड़ी शिफा नहीं पाता कारम क्या था अभिश्वास परमेशों में शक कर रहा था अगर ए ये शू है देके ना इन्नू नहीं पता कि तेड़ी औरत नू छोड़े यो पापी है तरमेशों ने का शमोन डॉक्तर बीमारों के लिए मैं पापियों के लिए आया हूं जो पहले से धर्मी है उनके लिए नहीं जो पापी है मैं उनके लिए आया हूं अगर ये पापी मेरे पाओं को छू रहे है तो इसके पाप माफ है उसने का जा चली जा और पाप से बची र पोड़ी हालेलुया आप जो वही आयत पढ़ते हैं 131 की एक आयत आज मुझे पढ़्ड़ाव में पढ़ड़ी पढ़ेगी हे यहोवा मेरा दिल हंकारी नहीं ना मेरिया अखा कमंड दिया हन अधे जेडियां करना मेरे लिए बटियां अधे अचरत संग मैं ओना मिज़ तखल नहीं दिन्दा सब बोलो आमेन नी संग मैं आपनी जान नू ठंडा दे चुप करा लियाएं जिमें दोद छुडाया होया बालग अपनी मा दे नाल रहनदा है हाँ दोद छुड़ा है बालक वांगू मेरी जान मेरे अंदर है हे इस्राइल यहावा उते आस रख हूण तो लेके सदीब कालताईं सब बोलो आमेन फर्मेश्व ने का का उस वेक्ति ने का कि मेरा मन कैसे रहता है जैसे एक मता की गोद में दूद छुड़ाया हुआ ऑलक कि जोब दूद छुड़ाते उन बालकों का बच्चों का तो उसका माता की गोल मेड़े उसका ध्यान का रहता हर वर कि मैं दूद्ध पीना है हाँ या ना लेकिन उसको मम्मी ने छुडा दिया उसकी मम्मी उसे मारती है उसे तंग करती है उसे पीने नहीं देती लेकिन वो चुप करके बैठा है उसका पूरा mostly miracles आपकी लाइफ में तब होते हैं जब आपका मन शान्द होता है बड़े चमतकार, बड़े काम आपकी जिंद्री में तब शुरू होते हैं जब आपका मन कैसा होता है शान्द एक आयत में लिखा जब आप दुबारा से बढ़ते हैं कि जेडिया कलना मेरे लिवट द्धियाँ दे अचर्ज सं मैं ओना में दखल नहीं देना कि केडिया गलना जडियाँ भडियाँ थे अचिर्ज मतलब अश्चर है एपक है या जो समझ से बाहा है है अधा दो कुर्यां हो गयी है रभ वी न बस ऐधर दर जब आप भुनों सलाह दे रहे हैं आप एक तरनों तूज़ा मुंदा दे जरा है जाईदा से कितने मेरी बात को समझ रहे हैं आप नहीं जानते हैं जो दूसरी लड़की पैदा हो रही है वो सेवक है भविश्यत्रतन है या क्या है आप नहीं जानते हैं आपको सिर्व बोलना आए है हालेलुया जब मेरी वाइब पैदा हुए थी अपने घर में लोग रोने के लिए और आपके सामने बैठेगे हैं हालेलुया कितने मेरी बात को समझ रहे हैं लिखा जो बात ही मेरे लिए अश्चरें जो मेरी समझ से बाहर है जो मेरी सोट से परें कैसा मैं उनसे काम नहीं रगता क्यों पेटा हो गया क्यों दो कुडियां हो गया है प्रभू जो मुंडे दिन तो कोडियां दिनने प्रभू तो ईद्दा नहीं करना चाहिए है। वहाइं कियाती है जानते हैं अपनी माता की गोध में इस तरह से हूँ जैसे मेरा दूर्स तरह किवेज इस रे मीन किया जारह तो कर रहे हैं लेकिन मुझे discipline किया जा रहे हैं मुझे discipline में रखा जा रहे हैं अपनी माता की गोद में उसी तरह लिकेता हो किया दिल शान्त है आपकी लाइविपे biggest testimony उन दिनों में आएगी तो आपका दिल शान्त होगा आपको जलती नहीं होगी इन साथ संदे में मैंने चमत कर लेना है मैंने काम करना है प्रभु तुझे करना ही करना है वो कभी प्रेशर नहीं डालेगा उसे का मेरा मन इस तरह से हैं तो छुड़ाया बाले कपनी माता की ग बातों की हालिलूया कैसे अप्षाती घर लगा हुए है आप उन बातों में दहीं देंगे जो आपी समझ से परें हालिलूया या आप सब्रमिश्चंपों शारांदेने की कोशिश नहीं करेंगे वो कि पूचर जान है हाँ या ना वो जानते हैं ऐसे परिवार जिशिन में तीन तीन लड़के देखें तीनों नशों में क्या करो वे लड़कों का लड़के लड़कियां कोई मतलब नहीं सुख परमेश्व के वह से निकलता है लड़के लड़कियों के भी से थे हालेलुया वह आपको आपके दिल की डिसायर देसकता अगर आप लड़का मांगे लड़की मांगे लेकिन तो खान है वो परमेशों के साथ जुड़ा हुआ हाँ या ना इस्राइली राजा जब लड़ते थे जब लड़ने के लिए जाते थे लिकाश अगर वो छोटे थे उन बाब में चले जड़ी मूर्ती करने शुड़र करते थे और एक दिन छोटा राजा आगे नहीं हराता था उरने फिर समझ आ अती था फिर हमारा जीतना हमारी और और जोर और से घर फिर propi आप कर दे हम पॉलड़ा ने करें गए और फिर पर में जो ने जिदाता था, ये बताने के लिए, कि तुम नहीं, मैं हूँ, तुम नहीं, मैं हूँ, तुम नहीं, मैं हूँ, तुम नहीं, मैं हूँ, तुम नहीं, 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 तुम न आग चलती जब तक वो चीज़ को राख नहीं कर देती। यहुना ने कहा तो मेरे बाद जो आने वाल है वो तुम्हें पवित्र आत्मा और आग के साथ बप्तिस्पा देगा। जब आग तुम्हारे अंदर जाएगी। लाग दुनिया विरोधी ओ, लोग विरोधी ओ, कोई विरोधी ओ, अपना काम की एक बिना आप उस दुनिया से कभी हूपर नहीं जाएँगे। अगर आग आपके अंदर है, अगर फायर आपके अंदर है तो आमें। इसलिए शैतान फायर ख़तम करने कोशिश करता है, आग ख़तम करने कोशिश करता है, पाप पर ले जाके, वैश्याओं के अटपर ले जाके, दारूं पिलाने के और लेके जाके, उसे पता अगर आग इसकी जिन्दिकी में रही, पवित्रात्मा की आग, तो ये चलाएगा काम खतम नहीं हो जाता है हालिलूया आपको ये बात समझ नहीं लिगा जो बाते मेरी समझ से परें जो मेरे लिए अचर जहन जो मेरी समझ तो बार ने जो मेरे लिए बड़ा बड़ी बाते काता मैं उन पर ध्यान नहीं लगा था एक Christian अपने शब्दों से पहचाना जाता है अपने कपड़ों से नहीं